Hello everyone, welcome to Target IES. My name is Mahendra Kumar Niranjan and I have secured All India rank 80 in GATE 2016. हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? Network Theory पढ़ रहे हैं। ये लेक्चर 17 है Network Theory का। लेक्चर 16 में क्या पढ़ा था? लेक्चर 16 में हमने इंडक्टर एंड कैपेसिटर इन दोनों के क्या न्यूमेरिकल देखे थे और इक्वेशन देखा था, क्या इक्वेशन होता है। इंडक्टर के केस में करंट का equation I of T and capacitor के केस में वोल्टेज का इक्वेशन। इंडक्टर के केस में क्या था? I T equal to I of infinity plus I zero minus I infinity e to the power minus T by tau, और टाउ का वैल्यू क्या था? आर बाय एल। और कैपेसिटर के केस में वोल्टेज का इक्वेशन क्या था? V T equal to V of infinity plus V zero minus V infinity e to the power minus T by tau, and tau equal to क्या था? Tau equal to R C. ये क्या था दोनों? ये दोनों थे टाइम कांस्टेंट, ये हम लोग लास्ट लेक्चर में देख चुके हैं। एंड सेटलिंग टाइम क्या था? सेटलिंग टाइम क्या पढ़ते हैं हम नेटवर्क में? फाइव टाउ। और सेम अगर इसमें कंट्रोल सिस्टम में होता तो फोर टाउ होता है कंट्रोल सिस्टम में, और नेटवर्क में हम लोग फाइव टाउ पढ़ते हैं। तो अभी इसके न्यूमेरिकल देख लेते हैं, उसके बाद टाइम कांस्टेंट किस, कैसे निकालना है किसी भी डिफिकल्ट सर्किट का वो देख लेंगे। न्यूमेरिकल को एक ट्रिक बताएंगे कि कैसे करना है आपको। उसमें क्या है कि आपको कोई एक चीज़ निकालनी पड़ेगी, या तो टाइम कांस्टेंट निकालोगे आप तो आपका उसी से कोई ना कोई ऑप्शन मैच कर जाएगा, अगर उससे मैच नहीं करता है तो एक होती है कांस्टेंट वैल्यू, अगर उसको मैं निकाल लूँगा तो मेरा टाइम ऑप्शन मैच कर जाएगा। तो वो हम लोग देख लेते हैं। अगर ऑप्शन दिए हैं आपको, एमसीक्यू टाइप का न्यूमेरिकल है तो आपको डायरेक्टली इजीली उससे बन जाएगा। अगर आपसे कोई वैल्यू पूछी जा रही है तो आपको पूरा फाइंड करना पड़ेगा, इसमें आंसर लिखना पड़ता है। चलो न्यूमेरिकल स्टार्ट कर लेते हैं पहले। अब ये न्यूमेरिकल दिया हुआ है, इसमें बोल रहा है find response of V naught for T greater than zero. V naught कहाँ पर है? ये we not है, ये we not है, तो यहाँ पर भी क्या होगा? We not होगा, क्योंकि इसमें कोई एब्जॉर्बिंग एलिमेंट नहीं है, ना ही कोई एडिंग एलिमेंट है, तो डिलीवरिंग एलिमेंट है। तो क्या हो जाएगा? We not यहाँ सेम रहेगा, दोनों पैरेलल में। और ये दिया है इसका इनिशियल वैल्यू वोल्टेज का, इसके अक्रॉस, दोनों कैपेसिटर के अक्रॉस दिया है। तो ये सी वन है, ये सी टू है, तो वी सी वन दिया है twenty four volt and V C two दिया है सिक्स वोल्ट। अब ये देखो क्या पूछ रहा है कि टी ग्रेटर देन जीरो पर we not का रिस्पॉन्स पूछ रहा है। तो सबसे पहले तो हम एक डायरेक्ट मेथड है कि हम वी सी, जो हमारा कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज क्या होता है, V, V C of T equal to V of infinity plus V zero minus V of infinity e to the power minus T by tau. ये इक्वेशन होती है, इससे हमको निकालना है, इससे निकाल लेंगे, बिल्कुल निकाल लेंगे, कर लेंगे। तो इसको पहले कर लेते हैं, देख लेते हैं। तो वी सी ऑफ जीरो कितना आ रहा है?
V C of zero minus कितना आ रहा है, ये दोनों ऐड हो जाएंगे क्योंकि सीरीज में है, तो ट्वेंटी फोर प्लस सिक्स यानी कि थर्टी वोल्ट, ये हो गया। अब इन्फिनिटी पे देख लेंगे, इन्फिनिटी पे क्या होगा, स्विच क्लोज हो जाएगा, स्विच क्लोज हो जाएगा तो ये सर्किट बन जाएगा और ये ओपन सर्किट हो जाएगा, ये पूरा ओपन सर्किट हो जाएगा इधर से इधर तक। ये ओपन सर्किट हो गया तो क्या आएगा, we note का वैल्यू, करंट कितना फ्लो होगा, करंट I होगा, ऐसा करंट जाएगा ये वाला इस लूप में जाएगा क्योंकि ये तो ओपन सर्किट हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा current I equal to twelve divided by two plus four यानी कि ट्वेल्व बाय सिक्स यानी कि टू एम्पियर, ये आ गया करंट। तो इसके अक्रॉस वोल्टेज क्या आएगा, V minus twelve divided by two plus V by four equal to zero. तो एलसीएम कितना आएगा, two V minus twenty four plus V equal to zero, तो three V equal to twenty four, तो we equal to कितना एट वोल्ट, यानी कि we infinity की वैल्यू आ गई एट वोल्ट। तो अब इस इक्वेशन में पुट कर देंगे तो क्या आएगा, V C of T eight plus thirty minus eight e to the power minus T by tau. अब टाउ क्या है, टाइम कांस्टेंट है, तो टाइम कांस्टेंट कैसे निकालेंगे इस सर्किट का, टाइम कांस्टेंट कब निकालना है, टी ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो के लिए। तो पहले टी ग्रेटर देन और इक्वल टू का सर्किट क्या बनेगा, तो सर्किट बना लेते हैं। ये टू ओम, ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगा वोल्टेज सोर्स, क्योंकि टाइम कांस्टेंट के लिए क्या करना है, पहले आर इक्विवेलेंट निकालना पड़ेगा उसका। आर इक्विवेलेंट के लिए ये मेरा ओपन सर्किट हो गया क्योंकि इसके अक्रॉस निकालना है, और ये फोर ओम हो गया। तो ये क्या हो जाएगा, आर टी एच कितना हो जाएगा, टू पैरेलल फोर यानी कि two multiply four divided by six three यानी कि फोर बाय थ्री, ये आर का वैल्यू आ गया। अब सी क्या होगा, सीरीज में लगे हैं दोनों कैपेसिटर, तो सी का सी इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, सी इक्विवेलेंट सीरीज में क्या होगा, zero point three multiply zero point six divided by zero point three plus zero point nine, series में ये होता है दोनों का मल्टीप्लाई डिवाइडेड बाय टोटल, तो कितना हो जाएगा zero point one eight divided by one point two, इससे ये गया और इधर एक और जीरो बढ़ जाएगा। तो टाउ इक्वल टू क्या होता है, आर सी होता है, यानी कि eighteen divided by one twenty multiply by four by three, ये छः आ गया। एंड ये कितनी बार कटेगा, चार तीन बारह तीस, छः बटा तीस, छः बटा तीस यानी कि तीन दूनी छः, दो बटे पंद्रह। तो आर सी की वैल्यू टाउ इक्वल टू क्या आ गया, टू बाय फिफ्टीन आ गया। टू बाय फिफ्टीन को क्या लिख सकते हैं, अभी देख लेते हैं एक मिनट। टाउ की वैल्यू क्या आई, tau equal to two by fifteen, two by fifteen यानी कि one upon three point seven five, ये आ गया। अब टाउ की value one upon three point seven five put कर देंगे तो क्या आ जाएगा, V of T equal to eight plus thirty, thirty minus eight twenty two e to the power minus Minus three point seven five T, ये आ गया। इससे कौन सा ऑप्शन मैच कर गया, ऑप्शन बी आ गया मेरा आंसर। अब ये देखो इसमें ट्रिक क्या है, इतना सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं थी। सबसे पहले ये देखो कि ऑप्शन में टाइम कांस्टेंट हर किसी का अलग अलग दिया है क्या, बिल्कुल दिया है, चारों ऑप्शन में टाइम कांस्टेंट अलग अलग है। तो अगर मैं टाइम कांस्टेंट अकेला निकाल लूँगा सर्किट का तो मेरा आंसर आ जाएगा यस। तो ये टाइम कांस्टेंट एक ही में मैच कर रहा है, टाइम कांस्टेंट कितना आ रहा है one upon three point seven five, और वो इसी में मैच कर रहा है इस वाले ऑप्शन में, तो ये आंसर हो जाएगा। अगर किसी भी ऑप्शन में टाइम कांस्टेंट सेम दिया है तो जो ये वाली वैल्यू है कांस्टेंट वैल्यू, कांस्टेंट वैल्यू मतलब वो किसी पर डिपेंड नहीं है, यानी कि we of infinity, ये वाली वैल्यू डिफरेंट होगी, ये वाली वैल्यू डिफरेंट होगी। अगर टाइम कांस्टेंट सेम है तो इस वैल्यू को भी निकाल सकते हैं डायरेक्ट। तो इतना सब सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट ऑप्शन देखो आप, और ऑप्शन में देखो कि कौन कौन से ऑप्शन को आप निगलेक्ट कर सकते हो, उतना निगलेक्ट कर लो और आपका सही ऑप्शन आ जाएगा। दो value time constant and V infinity की वैल्यू निकालने से आपके ऑप्शन मैच कर जाएंगे हंड्रेड परसेंट। बस आपको दिमाग लगाना है कि कैसे करना है, इससे आपका टाइम बहुत बच जाएगा। अभी नेक्स्ट न्यूमेरिकल देख लेते हैं। अब इस न्यूमेरिकल में क्या बोल रहा है, find time constant of the circuit. Time constant किसका निकालना है, इस सर्किट का दिया है, जो फिगर दिया है इसका टाइम कांस्टेंट निकालने के लिए हम लोग थेवेनिन जब पढ़ते थे तो क्या निकालते थे, आर इक्विवेलेंट निकालते थे। सबसे पहले क्या करना है, आर इक्विवेलेंट निकालना है, और ये एल लगा हुआ है इंडक्टर, तो सर टाइम कांस्टेंट क्या हो जाएगा, आर बाय एल हो जाएगा। तो अब इसका क्या करना है, पहले आर इक्विवेलेंट निकालना है। तो आर इक्विवेलेंट निकालने के लिए जो इंडिपेंडेंट सोर्सेज हैं उनको उसके इंटरनल रेजिस्टेंस से रिप्लेस करना है, यानी कि वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट सर्किट करना है और करंट सोर्स होगा तो ओपन सर्किट करना है। और जो इंडिपेंडेंट सोर्स है, डिपेंडेंट सोर्स है, उसको ऐसा ही का ऐसा रखना है, यानी कि सर्किट क्या बन जाएगा अभी, ये वन किलो ओम, ये शॉर्ट सर्किट, ये 99 आई, और आई यहाँ से भी निकल रहा है, I one आई निकल रहा है, आई पे ही डिपेंड कर रहा है। और ये क्या हो जाएगा, ये ओपन सर्किट हो जाएगा क्योंकि इसी के अक्रॉस आर इक्विवेलेंट निकलना है। तो इधर क्या करते थे हम, जब डिपेंडेंट सोर्स होता था इसके अक्रॉस वोल्टेज अप्लाई करते थे वी, उससे जो करंट निकलता था आई, तो we by आई का जो रेशो होता था वो क्या होता था, आर इक्विवेलेंट होता था। तो अभी इसमें लगा देते हैं, अगर इधर वी है तो इधर भी वी होगा, तो क्या हो जाएगा, V V by one kilo ohm minus ninety nine I minus I equal to ninety nine I one होगा। ये I one कर लेते हैं क्योंकि ये आई लिया है, I one equal to zero, तो V by one kilo ohm, और I one का वैल्यू क्या होगा, ये होगा, करंट यहाँ से जा रहा है ना, ऐसा करंट इस डायरेक्शन में जा रहा है ये, तो इधर का वैल्यू क्या हो जाएगा, V by One kilo ohm multiply by ninety nine I, और ये क्या प्लस हो जाएगा, क्यों हो जाएगा प्लस, क्योंकि करंट का डायरेक्शन इधर है तो ये नेगेटिव नेगेटिव प्लस हो जाएगा, इक्वल टू आई, तो कितना हो जाएगा hundred V divided by one kilo ohm, one kilo ohm कैसे थाउजेंड ओम लिख देंगे, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, इक्वल टू आई, तो वी बाई आई का वैल्यू क्या आ गया, टेन आ गया, और ये क्या हो गया आर इक्विवेलेंट हो गया। अब एल पता ही है अपने को कितना है, फोर्टी फोर हेनरी, तो टाइम क्या हो जाएगा टेन डिवाइडेड बाई फोर्टी फोर यानी कि फाइव बाय ट्वेंटी टू, ये टाइम कांस्टेंट आ जाएगा सेकंड में इस सर्किट का। टाइम कांस्टेंट निकालने के लिए भी डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं, या फिर आपको बोल देगा कुछ भी सर्किट में निकालना है वोल्टेज या करंट, तो टाइम कांस्टेंट तो आपको निकालनी है। तो टाइम कांस्टेंट वाले न्यूमेरिकल जो है वन मार्क में कभी कभी पूछ लेते हैं, और अगर डिफिकल्ट सर्किट है तो टू मार्क्स में भी आ सकता है। अभी नेक्स्ट न्यूमेरिकल देख लेते हैं टाइम कांस्टेंट का। अब इस न्यूमेरिकल में क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा है कि find time constant of the circuit. Time constant कब निकालना है, टी ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो के लिए, क्योंकि स्विच टी पे क्लोज हो रहा है। टी जब ये टी लेस देन जीरो के लिए क्या होगा, टी लेस देन जीरो के लिए ये ओपन होगा, ओपन होगा मतलब इंडक्टर चार्ज होंगे इस करंट से, दोनों इंडक्टर चार्ज होंगे, यानी कि टी लेस देन जीरो से ले के लिए बोथ इंडक्टर आर चार्जिंग, मतलब चार्ज हो रहे हैं दोनों। जैसे ही टी ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होगा, इंडक्टर क्या होंगे, डिस्चार्ज होंगे। क्यों, क्योंकि ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगा तो जो लो लो रेजिस्टर पास होता है उससे करंट फ्लो होगा, तो यहाँ से भी करंट आएगा और यहाँ से भी करंट आएगा, यानी कि टी ग्रेटर देन जीरो के लिए both inductor will start discharging, दोनों डिस्चार्ज होना स्टार्ट कर देंगे। तो इसमें क्या है कि दोनों पैरेलल में कनेक्ट हैं, दोनों इंडक्टर, तो दोनों अलग अलग डिस्चार्ज होंगे, एक दूसरे पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा। क्यों नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों पैरेलल में कनेक्ट है तो इसका करंट भी इधर जाएगा और इसका करंट भी इधर जाएगा। इसका करंट इधर क्यों नहीं जाएगा, क्योंकि इसमें रजिस्टर लगा है और करंट हमेशा लो रजिस्टर पाथ फॉलो करता है, तो इसी के थ्रू करंट जाएगा। तो अलग अलग सेपरेटली डिस्चार्ज होंगे, एक दूसरे पर कोई इफेक्ट नहीं करेंगे, तो दोनों का टाइम कांस्टेंट क्या होगा, डिफरेंट होगा। क्या डिफरेंट होगा, क्योंकि अलग अलग कर रहे हैं वो। तो एक का टी वन मान लेते हैं इसका और इसका टी टू, तो टी वन की वैल्यू क्या आएगी, आर की वैल्यू क्या है zero point five divided by six, तो ये आ जाएगा सिक्सटी यानी कि वन बाय ट्वेल्व, और टी टू की वैल्यू क्या आएगी two divided by three, T two की वैल्यू आ गई। तो ये T one T two separately आ गए दोनों का, दो टाइम कांस्टेंट आएंगे इसके और आपका मैच कर जाएगा। तो ये क्या हो गया, दोनों के टाइम कांस्टेंट हो गए।
अभी क्या है, अगर इसमें कोई भी एक रजिस्टर होता है, इधर एक रजिस्टर लगा होता है या इसमें कोई एक रजिस्टर होता, तब ये टाइम कांस्टेंट अलग अलग नहीं होते, एक ही निकालना पड़ता पूरे सर्किट का। और वो कैसे निकालते, उसके लिए फिर हमको लाप्लास का यूज़ करना पड़ता, वो इससे नहीं होता। तो जब हम लाप्लास पढ़ेंगे तब हम उसको देख लेंगे कैसे करना है। अगर इस टाइप का आपको दिया है कि एक कोई शॉर्ट सर्किट हो रहा है और उनके थ्रू इंडिविजुअली करंट जा रहा है, तो अलग अलग टाइम कांस्टेंट आएगा और सेपरेटेड डिस्चार्ज होंगे, एक दूसरे पर कोई अफेक्ट नहीं करेंगे करेंगे वो डिस्चार्ज होने में। तो ये इसका time constant, different time constant हो जाएंगे, दो टाइम कांस्टेंट हो जाएंगे। अभी नेक्स्ट न्यूमेरिकल देख लेते हैं। अब इसका ये चार सर्किट दिए हुए हैं, इन सबका टाइम कांस्टेंट क्या होगा। टी ग्रेटर देन जीरो के लिए सर्किट क्या बनेगा, टाइम कांस्टेंट निकालने के लिए ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, ये रेजिस्टेंस एंड ये कैपेसिटर, तो आर इक्विवेलेंट क्या हो गया, आर हो गया, तो टाइम कांस्टेंट क्या हो गया, आर सी हो गया। इस केस में क्या बनेगा, देखो ये ये शॉर्ट सर्किट हो गया, ये कैपेसिटर हो गया, ये वोल्टेज हो गया, वोल्टेज को क्या शॉर्ट सर्किट कर दिया, तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या आई, जीरो आई, तो टाइम कांस्टेंट क्या हो जाएगा, जीरो इंटू सी, तो टाउ इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो ये याद रखना, ये ट्रिकी है। ट्रिकी क्या है, जब भी रेजिस्टेंस नहीं लगा है और वोल्टेज डायरेक्टली कैपेसिटर के अक्रॉस कनेक्ट है तो टाइम कांस्टेंट जीरो होगा। ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। जैसे ही वोल्टेज अप्लाई करेंगे सडनली वो यहाँ पर टेन वोल्ट अप्लाई किया तो within a time T equal to zero पे ही उसका वोल्टेज कितना हो जाएगा, टेन वोल्ट से चार्ज हो जाएगा वो कैपेसिटर। अब ये वाला सर्किट है थर्ड, इसमें क्या है, ये वोल्टेज सोर्स है ना आर एल सी सीरीज में लगा हुआ है, तो ये क्या बन जाएगा सर्किट, शॉर्ट हो जाएगा स्विच आर सी ओपन, ये शॉर्ट, तो आर इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, तो time constant R by L हो जाएगा। अब इस सर्किट में देखो, इसमें क्या है, ये करंट सोर्स लगा है, करंट सोर्स को क्या करते हैं हम, ओपन सर्किट करते हैं, ओपन सर्किट कर देंगे, ये आर हो जाएगा, तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या आएगी, इन्फिनिटी आएगी। क्यों आएगी इन्फिनिटी, क्योंकि यहाँ पर क्या है, ओपन सर्किट है, करंट फ्लो नहीं हो रहा, करंट फ्लो नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि रेजिस्टेंस की वैल्यू इन्फिनिटी है, रेजिस्टेंस की वैल्यू इन्फिनिटी है तो टाउ इक्वल टू क्या हो जाएगा, एल बाई, ये टाइम एल बाई आर होता है time constant, R by L नहीं होता है, तो ये एल डिवाइडेड बाई इन्फिनिटी यानी कि जीरो, टाइम कांस्टेंट की वैल्यू जीरो आ जाएगी इस केस में। तो ये आपको याद रखना, ये ट्रिकी होते हैं बहुत, इस टाइप के अगर लगा के दे देगा, अगर इस वोल्टेज सोर्स की जगह करंट सोर्स लगा के दे देता तो करंट सोर्स ओपन हो जाता, ओपन हो जाता तो रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या हो जाती, आर इक्वल टू इन्फिनिटी, तो टाइम कांस्टेंट की वैल्यू इसमें भी जीरो हो जाती। अगर इसमें वोल्टेज सोर्स इसमें करंट सोर्स लगा के दे देता तो आर की value R equal to infinity, तो टाउ की वैल्यू इन्फिनिटी, क्यों, क्योंकि टाउ इक्वल टू क्या है, आर सी है, और आर की वैल्यू इन्फिनिटी है, तो ये टाउ की वैल्यू भी इन्फिनिटी आ जाएगी।
अभी एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं इसी टाइम कांस्टेंट के बेसिस पे, एंड आर एल सी दोनों तीनों लगा के देख लेंगे नेक्स्ट न्यूमेरिकल में कि अगर आर एल सी तीनों लगा दिए हैं तो किस टाइप का सर्किट बनेगा और कैसे उसका एनालिसिस करना है। अब इस न्यूमेरिकल में क्या क्या पूछ रहा है, इस न्यूमेरिकल में पूछ रहा है find I one zero plus, I two zero plus, V C zero plus, D I one by D T zero plus and D I two by D two D T zero plus. सबसे पहले देखो टी लेस देन जीरो के लिए क्या है, स्विच ओपन है। स्विच ओपन है तो क्या ये चार्ज होगा कुछ, ना ही इंडक्टर चार्ज होगा, ना ना ही इंडक्टर चार्ज होगा, ना कैपेसिटर चार्ज होगा। तो कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज क्या आएगा, V zero minus equal to zero, I L zero minus, I L मतलब I two zero minus zero and I one zero minus कितना होगा, ये भी जीरो होगा क्योंकि सर्किट ही कंप्लीट नहीं है, जीरो। तो कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज क्या, कैपेसिटर क्या करता है, V C zero minus equal to V C zero plus, यानी कि ये कितना आ गया, ये तो जीरो वोल्ट आ गया, एक वैल्यू मेरा निकल गया, वी सी निकल गया। अब आई टू जीरो प्लस क्या होगा, आई टू मतलब इंडक्टर के अक्रॉस करंट, तो इंडक्टर क्या करता है, अपोज करता है करंट को, इंस्टेंटेनियस चेंज को, तो क्या होगा इसके अक्रॉस, तो I two zero minus equal to I two zero plus equal to zero ampere. तो ये दो वैल्यू तो निकल गई मेरी डायरेक्ट इससे। अभी क्या रह गया, आई वन जीरो प्लस ये ये दो दो वैल्यू, तीन वैल्यू और रह गई है। अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, टी टी ग्रेटर देन जीरो के लिए, यानी टी टी जीरो प्लस के लिए मुझे डायग्राम बनाना पड़ेगा, यानी कि T equal to zero plus. तो क्या बन जाएगा, कैपेसिटर को वोल्टेज सोर्स से रिप्लेस कर देंगे और इंडक्टर को करंट सोर्स से, तो ये बन जाएगा plus minus ten volt, switch close, voltage source मतलब जीरो आ रहा है तो ये क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा कैपेसिटर, एंड ये कितना हो जाएगा, टू ओम हो जाएगा, ये टू ओम, और इंडक्टर के अक्रॉस करंट कितना आया, जीरो आया, जीरो मतलब ओपन सर्किट, तो ये ओपन सर्किट हो गया। तो इसमें जो करंट फ्लो होगा आई वन जीरो प्लस वो कितना होगा, टेन डिवाइडेड बाय टू, क्योंकि यहाँ तो जाएगा नहीं करंट, ये ओपन सर्किट है, तो ये कितना आ जाएगा, फाइव एम्पियर आ गया। तो तीन वैल्यू निकल गई, अब रह क्या गई, ये वाली और ये वाली। अब इंडक्टर के अक्रॉस करंट क्या होता है, वोल्टेज क्या होता है, L D I by D T, और डी इंडक्टर के अक्रॉस करंट कौन सा है, आई टू है, तो यानी कि I two D I two zero plus की वैल्यू निकालने के लिए इसकी इसके अक्रॉस जो वोल्टेज होगा V L zero plus divided by L कर दूंगा तो ये वैल्यू आ जाएगी मेरी, इसकी वैल्यू ये जो मुझे निकालनी है इधर, तो इसको देख लेते हैं। अभी इसको मिटा देते हैं पहले, क्योंकि ये तीन वैल्यू तो मेरी आई गई हैं, ये वाली, ये वाली एंड ये वाली। अभी बाकी देख लेते हैं उसके बाद।
अब तीन वैल्यू कौन कौन सी निकल गई, I two zero plus, V C zero plus and I one zero plus. अब ये दोनों निकालना है तो सबसे पहले ये लूप टू में के वी एल लगा दो। तो के वी एल लगा देंगे तो क्या आएगा, लूप टू में करंट इस डायरेक्शन फ्लो हो रहा है और इसमें I one इस डायरेक्शन में, तो क्या होगा, plus minus plus minus and plus minus, तो क्या हो जाएगा two into I two minus I one, ये माइनस से निकल रहा है, minus two into I two and इधर भी क्या माइनस टू, इधर क्या होगा इसके अक्रॉस करंट इंडक्टर के across L D I two by D T equal to zero, negative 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 cancel हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा two I two minus two I one plus two I two, L की वैल्यू क्या है टू हेनरी है, two D I two by D T equal to zero, क्या हो जाएगा four I two minus two I one plus two D I two by D two equal to zero. अब ये कितना T equal to T zero plus पे वैल्यू निकालनी है इसकी, तो सभी में जी प्लस की वैल्यू पुट कर देते हैं, जीरो प्लस की वैल्यू, तो क्या हो जाएगा इसको four I two zero plus minus two I one zero plus plus two D I two zero plus divided by D T equal to zero. तो आई टू की वैल्यू क्या आई थी, ये जीरो आई थी, तो ये जीरो हो जाएगा, और I one की वैल्यू हमारी कितनी आई थी five, five multiply by two equal to ten, तो क्या हो जाएगा ten equal to D I T zero plus divided by two, तो टू ये फाइव हो गया, यानी कि D I two zero plus divided by D T equal to कितना आ जाएगा फाइव एम्पियर पर सेकेंड, ये इसकी यूनिट हो जाएगी। तो ये वाली वैल्यू भी आ गई। अब कौन सी रह गई, ये रह गई D I one zero plus divided by D T. तो इसकी वैल्यू निकालने के लिए जैसे इसमें लूप टू में के वी एल लगाया, अब लूप वन में के वी एल लगा देंगे। लूप वन में के वी एल लगाने से उसकी वैल्यू आ जाएगी, तो लूप वन में लगा देते हैं। जब हम लूप वन में के वी एल लगाएंगे तो क्या आएगा टेन, क्योंकि पॉजिटिव से निकल रहा है, plus sorry minus one by C integration of I D T capacitor के across voltage minus two into I one minus I two equal to zero, क्योंकि I one इस डायरेक्शन में और आई टू इस डायरेक्शन में। अब क्या कर लेंगे, इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, तो इधर क्या आ जाएगा ten minus one by C, one by C की वैल्यू कितनी है ये टू, तो one by two integration of I one D T minus two into I one minus I two equal to zero. अब पूरी इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो ये कांस्टेंट वैल्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो, और ये क्या हो जाएगा वन बाई टू माइनस का I one minus two D I one by D T plus two D I two by D T equal to zero. ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और दोनों को डिफ्रेंशिएट कर दिया। अब ये देखो इसमें I one मुझे क्या वैल्यू निकालनी है न्यूमेरिकल में, I one zero plus divided by इसकी वैल्यू निकालनी है। अब सब में जीरो प्लस की वैल्यू पुट कर देता हूँ तो क्या हो जाएगा, one by two I one zero plus plus two D I one zero plus divided by D T minus two D I two zero plus divided by D T. इसकी वैल्यू मुझे पता है, इसकी वैल्यू मुझे पता है, तो क्या हो जाएगा ये, ये फाइव बाई टू, इसकी फाइव आई थी, और D I two by zero plus divided by D T minus ये कितना हो जाएगा two into five equal to zero. तो कितना हो जाएगा, इसकी वैल्यू क्या आएगी, इसकी वैल्यू आएगी, ये इस साइड जाएगा तो ten minus five by two यानी टू पॉइंट फाइव डिवाइडेड बाई इसका वैल्यू ये टू, तो क्या हो जाएगा सिंप्लीफाई करके टेन माइनस टू पॉइंट फाइव यानी कि seven point five divided by two यानी कि फिफ्टीन बाई फोर, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो ये चारों वैल्यू इसकी निकाल ली हमने। अभी नेक्स्ट देख लेते हैं। अभी क्या देख रहे हैं, नेक्स्ट टॉपिक है आर एल सी सीरीज में लगाया डीसी सोर्स के साथ, यानी कि रजिस्टर, इंडक्टर एंड कैपेसिटर, एक स्विच लगा है एंड ये डीसी वोल्टेज लगा है वी, और टी इक्वल टू जीरो पर स्विच क्लोज हो रहा है, R L C. T greater than zero पे क्या होगा, टी ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो पे क्या होगा, स्विच क्लोज रहेगा, स्विच क्लोज रहेगा, इसमें करंट कुछ आई फ्लो होगी, I current मान लेते हैं। तो केवीएल लगाएंगे तो क्या इक्वेशन आएगी, V equal to I R plus L D I by D T plus one by C integration of I D T. ये इक्वेशन बन जाएगी सीरीज में इसकी ओम्स लॉ से। तो इस इक्वेशन को क्या करेंगे, अगर मैं डिफ्रेंशिएट कर दूं both side with respect to time, differentiate with respect to time, तो क्या हो जाएगा, ये कांस्टेंट आएगा रहेगा डीसी यानी कि जीरो, इसका जीरो हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा I R D I one by D T plus L D two I divided by D T square D T square plus one by C I equal to zero, ये इक्वेशन बन जाएगी। ये क्या है मेरी सेकंड ऑर्डर इक्वेशन है। इस इक्वेशन से अगर मैं इसका जो रूट्स निकालूं किसी भी इक्वेशन के सेकंड ऑर्डर के, तो इसको डी टी को डी से रिप्लेस कर दूं तो क्या हो जाएगा, ये इक्वेशन क्या बन जाएगी, आर डी इक्वल टू अगर D I by D T put कर दूं तो क्या बन जाएगा, R D plus L D square plus one by C equal to क्या हो जाएगा, जीरो।
ये हो गया। तो इस इक्वेशन में डी के जो रूट्स होंगे वो किससे निकालेंगे, सी धराचर से, मतलब minus B plus minus root of B square minus four A C divided by A two A. इससे क्या निकालेंगे, इसके रूट्स निकाल लेंगे, तो वो निकाल लेते हैं, रूट्स क्या आएंगे अभी। अब इस इक्वेशन को क्या करूँ मैं, एल से डिवाइड कर दूँ तो क्या हो जाएगा, D square plus R by L D plus one upon L C equal to zero. तो क्या आ जाएगा, D equal to minus B, मतलब माइनस बी मतलब minus R by L plus minus root of B square, B square मतलब R square by L square minus four A C. तो फोर ए सी, ए की value one divided by L C divided by कितना होता है टू ए, टू ए की वैल्यू क्या है, टू ए की वैल्यू क्या है वन मल्टीप्लाई वन। तो क्या हो जाएगा इससे, D equal to minus of R by two L plus minus two को अंदर ले जाऊंगा तो क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, यानी कि आर बाय टू एल का स्क्वायर और फोर से four cancel, one by L C, ये आ जाएगा वैल्यू इसका डी का। अब इसमें देखो कितने केस बनेंगे, तीन केस बनेंगे। तो केस वन क्या होगा, if R by two L is greater than one by L C, अगर ये ग्रेटर देन रहेगा तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, एक रियल नंबर आएगा। रियल नंबर आएगा तो डी के जो दो रूट आएंगे वो दोनों रियल आएंगे, तो रियल आएंगे उस केस में क्या हो जाएगा, जो डी की वैल्यू होगी डी वन डी टू जो आएंगे रूट, अल्फा बीटा समझ लो कुछ भी कि अल्फा बीटा दो रूट वैल्यू आई, तो जो करंट की इक्वेशन होगी आई ऑफ टी क्या होगा, C one e to the power alpha minus beta T plus C two e to the power, ये प्लस रहेगा, अल्फा प्लस बीटा टी। ये ऑलरेडी हम लोग मैथ में पढ़ चुके हैं। अगर किसी भी दो इक्वेशन के रूट अल्फा बीटा है तो उसका कितना इस टाइप का एक्सप्रेशन आएगा। केस टू में क्या रहेगा, R by two L equal to one by L C, one by L C रहेगा तो ये क्या हो जाएगा, ये पूरी वैल्यू जीरो हो जाएगी क्योंकि ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे। तो दोनों रूट इसके क्या आएंगे, D equal to alpha comma alpha आएंगे क्योंकि दोनों सेम आएंगे, यही वैल्यू आएगी, दोनों रूट सेम आ गए अल्फा अल्फा। तो इस केस में आई ऑफ टी का एक्सप्रेशन क्या होगा, C one plus T C two e to the power alpha T, ये इक्वेशन बन जाएगी क्योंकि दोनों रूट सेम आ रहे हैं, ये मैथमेटिक्स में हमने ऑलरेडी पढ़ा है। और केस थ्री में क्या होगा, अगर ये वाली वैल्यू ग्रेटर देन हो गई यानी कि one by L C greater than R by two L, तो इसका ये क्या होगा, ये पूरी वैल्यू नेगेटिव आएगी, नेगेटिव आएगी, नेगेटिव का रूट निकालेंगे मतलब इमेजिनरी नंबर, इमेजिनरी नंबर मतलब उसके रूट क्या होंगे, जब इमेजिनरी रूट आ गए तो उस केस में जो करंट का इक्वेशन होगा वो किस फॉर्म में आएगा, C one cos beta T plus C two sine beta t e to the power alpha t, इस टाइप का एक्सप्रेशन आएगा। ये हम सब लोग ऑलरेडी मैथमेटिक्स में पढ़ चुके हैं। तो ये तीन तीन बन गया मेरा, तीन केस हो गया। तो इस केस में क्या होगा, ओवर डैम्पिंग होगा। इस केस में क्या होगा, थर्ड केस में अंडर डैम्पिंग होगा। अंडर डैम्पिंग मतलब इमेजिनरी रूट आ रहा है, इसमें रियल रूट आ रहा है। और जब दोनों सेम रूट आ रहे हैं और दोनों सेम आ रहे हैं तो वो क्या होगा, क्रिटिकल डैम्पिंग होगा। अभी हमने सीरीज तो देख लिया, अब क्या देखेंगे, इसका पैरेलल देखेंगे। इसमें दो तीन और देख लेंगे कि आर का वैल्यू कैसे निकालना और क्या करना है, वो देख लेते हैं अभी नेक्स्ट। अब जैसे ये न्यूमेरिकल दिया हुआ है, v of t equal to ten into e to ten minus ten t minus zero point zero one e to the power minus hundred t. अब इसमें क्या बोल रहा है, find damping and roots of equation, damping and root. तो डैम्पिंग फाइंड करने के लिए हमने तीन केस पढ़े अभी। तीन केस क्या पढ़े कि या तो क्रिटिकल होगा या ओवर होगा या अंडर होगा। तो तीनों के अलग अलग इक्वेशन बने थे। तो जो क्रिटिकल डैम्पिंग था उसमें क्या इक्वेशन आ रहा था, C one plus T C two e to the power alpha t, ये आ रहा था। इससे इसको कंपेयर कर देंगे तो कौन सी डैम्पिंग आ गई है, ये क्रिटिकल डैम्पिंग हो गया, सेम मैच कर रहा है। एंड इसके रूट क्या हो जाएंगे, अल्फा की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस हंड्रेड आ रही है ये, तो दोनों रूट क्या हो जाएंगे, माइनस हंड्रेड हो जाएंगे। तो यानी कि जो डी वन डी टू जो रूट्स होंगे उसके minus hundred comma minus hundred हो जाएंगे। तो ये इसके रूट्स भी निकल गए और डैम्पिंग भी निकल गई। अभी हमने तीन केस पढ़ लिए, critical damping, under damping, over damping. In case ये जो रूट निकल रहे थे उस इक्वेशन के आर इक्वल टू जीरो हो जाए, आर इक्वल टू जीरो हो जाए तो क्या बचेगा, ये वाली वैल्यू जीरो, ये भी वैल्यू जीरो, तो बचेगा ये root of minus one by L C, यानी कि इमेजिनरी नंबर आएगा। तो कोई बीटा आएगा, बीटा की वैल्यू क्या होगी, अल्फा क्या हो जाएगा, अल्फा जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हो जाएगा, क्योंकि रियल वैल्यू कुछ नहीं है। वो जो एक्सप्रेशन हमारा आ रहा था कि C one cos of beta t plus C two sine of beta t e to the power alpha t, तो ये अल्फा क्या था, अल्फा रियल नंबर था, यानी कि alpha plus minus आई भी इसके रूट थे, आई बीटा इसके रूट थे। जब अल्फा की वैल्यू जीरो हो गई, अल्फा वैल्यू जीरो हो गई मतलब आर की वैल्यू, ये वाली रियल वैल्यू जीरो हो गई, रियल वैल्यू जीरो हो गई तो ये वाली ई की पावर वाली टर्म हट जाएगी, तो इसका एक्सप्रेशन क्या आ जाएगा, एक्सप्रेशन आ जाएगा C one cos beta t plus C two sine beta t, इस टाइप का एक्सप्रेशन आ जाएगा क्योंकि अल्फा की वैल्यू जीरो हो गई। अब ये बीटा इक्वल टू क्या आ गया, one upon root of L C, ये वैल्यू रहेगी क्योंकि इमेजिनरी तो है ही। तो ये कौन सी डैम्पिंग हो जाएगी, ये हो जाएगी अनडैम्प, मतलब कोई डैम्पिंग ही नहीं है।
क्यों नहीं है डैम्पिंग? क्योंकि उसमें रेजिस्टेंस की वैल्यू जीरो हो गई और एल और सी मेरा अकेला बचेगा, एल एंड सी ये डायरेक्टली एक डीसी वोल्टेज से कनेक्ट रहेगा। तो ये कौन सी हो गई, अनडैम्प हो गया। हमने चार डैम्पिंग पढ़ ली, critical damping, over damping, under damping and undamped. तो ये चार टाइप की डैम्पिंग हो गई। अभी इसके आगे देख लेते हैं कि उसका जो फैक्टर निकलेंगे कौन कौन से डैम्पिंग रेशो होता है, डैम्पिंग रेशो क्या होता है एंड क्यू फैक्टर क्या होता है वो देख लेते हैं सीरीज एंड पैरेलल के लिए। अब ये बोल रहा है इस न्यूमेरिकल में कि find damping of the circuit. ये सर्किट दिया रहेगा कोई भी, उसका डैम्पिंग निकालने के लिए उसको कंक्लूड कर देते हैं। अभी तो हमने क्या किया था, डायरेक्ट इक्वेशन बनाई थी, उसके रूट्स निकाले थे। इतना लंबा मेथड तो नहीं करेंगे क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा। तो इसका शॉर्टकट क्या है डैम्पिंग निकालने के लिए, तो जो डैम्पिंग रेशो होता है eta equal to R by two root of C by L in case of series, जब सीरीज में कनेक्ट हो आर एल सी। अगर पैरेलल में है तो eta equal to one by two R root of L by C. ये कब हो जाएगा, ये पैरेलल में हो जाएगा, तो ये पैरेलल में। अब ये इसकी वैल्यू निकाल लेंगे ईटा की, तब पता कैसे चलेगा कि कौन सी वैल्यू ओवर डैम्पिंग के लिए है, कौन सी अंडर डैम्पिंग के लिए है, कौन सी अनडैम्प्ड के लिए है। तो कैसे पता चलेगा कि कौन सी ओवर डैम्पिंग है, कौन सी अंडर डैम्पिंग है, कौन सी क्रिटिकल डैम्पिंग है। जब ईटा इक्वल टू वन आ गया तो ये क्या हो गया, critical. Eta less than one, eta greater than one, eta equal to zero. Zero मतलब जीरो कब आएगा, जीरो आएगा तो क्या हो जाएगा, ये अनडैम्प्ड हो जाएगा। और ये इस केस में क्या हो जाएगा, अब लेस देन वन रहेगा, लेस देन वन रहेगा तो under damp and greater than one रहेगा तो ओवर डैम्प। तो डायरेक्टली आप सीरीज चाहे पैरेलल कुछ भी रहे इसके लिए निकाल सकते हैं ईटा से। तो आपको ज़बरदस्ती इक्वेशन बना के रूट निकालने की ज़रूरत नहीं है। तो हम लोगों ने अभी क्या पढ़ लिया, टाइम कांस्टेंट निकालना सीख लिया, टाइम कांस्टेंट कैसे निकालना है किसी भी सर्किट का, डैम्पिंग देख लिया, आर एल सी सीरीज या पैरेलल में कनेक्ट है तो डैम्पिंग कैसे निकालना है ईटा के थ्रू। अगर ईटा लेस देन वन है, ईटा ग्रेटर देन वन है, ईटा इक्वल टू वन है, ईटा इक्वल टू जीरो है, तो इस केस में कौन सा डैम्पिंग होगा। और अब हम अगले लेक्चर में क्या देखेंगे, अगले लेक्चर में देखेंगे एसी ट्रांजिएंट। अभी हमने डीसी पढ़ लिया, अब एसी देखेंगे और उसके बाद लाप्लास पढ़ेंगे। Thank you.